दोस्तों कुण्णुनुज में आपका स्वागत है चैनल को लाइक वे सब्सक्राइब करें कि यह देखें उत्तर पर्देश का ग्राम विहंग जिला गाजेबाद विदानसवा छेत्र मुराद नगर इसकूल का बदहाल हाल यह बच्चे बैटे हुएं और परदान अध्याबक का जो कक्ष है अभी तक वो ताला लगा हुआ है आठ बज कर 26 मिनट पर भी परधान अध्यापक के ओफिस का ताला लगाओ और स्कूल के बच्चे बहार बैठे हुएं कोई भी आने को परधान अध्यापक तयार नहीं है मेरी योगी सरकार से अफील है कि मान्य मुख्य मंत्री योगी जी से कि मान्य मंत्री जी इन स्कूलों का अगर बदहाल रहा तो इसमें बच्चे बढ़ाएगा कोन सरकारी स्कूलों को आप इतनी सुविधा दे रहे हैं तो पड़ान अध्यावक स्कूल माने की कोशिश तक नहीं कर रहे सरकारी पैसे का लुफ उठा रहे हैं और मजा ले रहे हैं यह स्कूल की बदहाली का हाल दे कि यह कैसा है यहां तक की कोई आदमी इस पे करवाई कराने के लिए तैयार नहीं है अगर कोई आवाज उठाता है तो उसकी आवाज दबा दी जाती है यह है हमारे सरकारी स्कूल का हालाद आप देखेंगे उत्तर परदे सरकार में कैसे हालाद है क्लास टीचर स्कूल में आने के लिए तैयार नहीं है बच्चे बैठे हुए हैं अभी तक नो बजने वाले हैं और स्कूल के अंदर कोई भी टीचर आने को तैयार नहीं है किरिप्या इसे जादे से जादे देखने के बाद इन पर कारवाई करने की कोशिश करे मुराद नगर विधान सभा, जिला गाजेबाद, ग्राम वीहंग का ये मामला है इसे देखते हुए मेरी महुद्य से विंती है कि इस छेत्र के कलेक्टर महुद्य से विंती करी जाए और इस स्कूल का मोके पर मुआयना कराए जाए बदहाली का आलम आप देखेंगे तो सोचेंगे